प्रियंका शर्मा मैदा और घी आपस में अच्छे से मिक्स होनी चाहिए तो आप इन्हें आराम से मिक्स कर लें मौईन लगाने के लिए आप घी की जगा पर तेल का भी इस्तिमाल कर सकते हैं मौईन अच्छे से लगा है या नहीं इस बात को चेक करने के लिए आप थोड़ा सा मैदा अपने हाथों में लेकर मुठी बंद कर दें और अगर ये बाइन होता है तो मतलब मौईन अच्छे से लग चुका है इस तरह से तो अब हम गुनगुना पानी लेंगे क्योंकि हमने मौईन घी से लगाया है इसलिए हम गुनगुना पानी यूज कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा करके पानी यूज करेंगे एक साथ सारा पानी यूज ना करें गुजिया बनाने के लिए आटा सक्त चाहिए होता है तो जाधा पानी इस्तिमाल ना करें अगर आप जादा पानी इस्तिमाल करती हैं तो आटा सॉफ्ट हो जाता है और गुजिया अच्छी नहीं बन पाती गुजिया बनाने के लिए आटा बिलकुल तयार हो गया है अब 20-25 मिनट तक हम इसे ढख कर रख देंगे इसकी बाद हम चलेंगे स्टफिंग बनाने की प्रोसेस में तो गैस का फ्लिम से चौन करके मैंने कडाही रख ली है और इसमें डाल देंगे घी जैसे ही घी गरम हो जाता है इसमें आट कर लेंगे सूजी मैं यहां आधा कब सूजी इस्तिमाल कर रही हूँ आप अपने रिक्वार्मेंट की हिसाब से कम्यजादा कर लें सूजी को लगातार चलाते रहेंगे ताकि यह जलेना गैस का फ्लिम आप मेडियम कर लें और सूजी को गोल्डन ब्राउन होने तक पकने दें सूजी का कलर गोल्डन ब्राउन हो गया है तो गैस का फ्लीम स्विच ओफ कर लेंगे अभी कड़ा ही गरम है तो थोड़ी देर तक लगातार सूजी को चलाती रहेंगे ताकि जलेना इसके बाद इसमें आड़ कर लेंगे पाउडर शुगर मैं यहां आधा कप पाउडर शुगर यूज़ कर रहे हूँ अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप चीनी को थोड़ी देर तक मिक्सर में चला लें और इसका पाउडर तयार कर लें जैसे ही यह मिक्स हो जाती हैं इसमें आड़ कर लेंगे एक कप ग्रेट किया हुआ कोकोनट और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें आड़ कर लेंगे 8-10 बारी कटे हुए काजु 8-10 बारी कटे हुए बादाम और 10-15 रेजिन या किश्मिश इन्हें भी अच्छे से mix कर लेंगे इसके बाद हम mixture को कडाही से एक mixing bowl में transfer कर लेंगे आप चाहें तो ingredients को mixing bowl में भी mix कर सकते हैं पर मैंने इन्हें कडाही में ही mix किया है इसके बाद gas का flame से चौन करके same कडाही रख लेंगे और इसमें डाल देंगे मावा मैंने यहां 100 gram मावा यूज किया है आप अपने requirement के हिसाब से कम्याजादा कर लें मावा को हम थोड़ी देर तक गरम कर लेंगे ताकि यह soft हो जाए और दूसरे ingredients के साथ अच्छे से mix हो जाए मावा soft हो गया है तो gas का flame से चौन करके इसे mixing bowl में डाल देंगे और mixture के साथ अच्छे से mix कर लेंगे इसी के साथ ही हमारी stuffing बनकर बिल्कुल तयार है तो अब हम चलते हैं गुजिया बनाने की process में डो को रखे हुए 25 मिनट हो गए हैं तो अब इससे छोटी छोटी लोईयां बनाकर तयार कर लेंगे जितनी बड़ी लोई हम रोटी बनाने में यूज़ करते हैं उससे छोटी लोई बनाएंगे इसी तरह से बाखी बच्चे हुए आटे की लोईयां तयार कर लेंगे और इन्हें ढखकर रखतेंगे ढखकर रखना बहुत ज़रूरी है नहीं तो आटा ड्राई हो जाता है इसके बादे ने बेलना शुरू करेंगे इससे पहले आप चकले को अच्छे से ग्रीज कर लें ग्रीज करने के लिए आप तेल यगी का इस्तिमाल कर सकते हैं थोड़ा सा तेल यगी आप डो के उपर भी लगा लें ताकि ये चिपके न और अब इसे बेलना शुरू कर देंगे आप चाहें तो पहले सभी आटे की लोईयों को बेल करके रख सकते हैं इसके बाद हम क्या करेंगे गुजिया बनाने वाला मोल्ड ले लेंगे इससे गुजिया बहुत यहासानी सी और बहुत ही जल्दी दयार हो जाती है गुजिया बनाने से पहले मोल्ड को अच्छे से घ्री श कर लें ताकि जब हम आटा इसके उपर रखें तो आटा इसके साथ चिपके न दो को आप इस तरह से मोल्ड पर रखें कि ये थोड़ा-थोड़ा मोल्ड के बाहर हो ताकि जब हम इसे बंद करें तो इसके ends अच्छे से सिक्योर हो जाएं इसके बाद इसमें stuffing भरेंगे बोहत जाद स्टफिंग ना यूज करें नहीं तो गुज्य फटने का डर रहता है आप इसमें 2 या धाई चमड स्टफिंग ही यूज करें इसके बाद से अच्छे से बंद कर देंगे इसके ends को अच्छे से सिक्योर करेंगे ताकि ये खुले न इस तरह से हर तरफ से इसे दबाएं और जो एक्स्ट्रा आटा है इसे निकाल देंगे बिल्कुल आराम से मोल्ड को दबाते हुए आटा निकालें ये जो एक्स्ट्रा आटा निकला है इसे आप उसी बोल में रखें जिसमें आपने आटे की लोईयां रखी हैं और बाद में इसे भी गुजिया बनाने में यूज करें अब बिल्कुल आराम से मोल्ड को खोलेंगे आटा मोल्ड के साथ बिल्कुल भी नहीं चिपका है क्यूंकि हमने इसे बहुत ही अच्छे से ग्रीज किया था ये हमारी पहली गुजिया बनकर तयार हो गई है इसी तरह से बाकी बच्ची हुई गुजिया भी तयार कर लेंगे इसके बाद गैस का फ्लेम से चौन करके कडाही रख लें और इसमें गुजिया तलने के लिए घी डाल दें जैसे ही घी गरम हो जाता है इसमें चार या पांच गुजिया डाल दें थोड़ी थोड़ी दिर के बाद आप हर एक गुजिया को पलटते रहें, नहीं तो ये एक तरफ से जल जाएंगी और दूसरी तरफ से कच्ची ही रह जाएंगी, तो इस बात का आप ध्यान रखें कि आपको हर एक गुजिया को पलटते रहना है अगर आप गैस का फ्लेम हाई रखते हैं तो गुजिया जल सकती हैं और अगर लो रखते हैं तो गुजिया पकने में बहुत जादा टाइम लगा देती हैं इसलिए गैस का फ्लेम आप मेडियम ही रखें, मेडियम फ्लेम पर गुजिया बहुत ही अच्छे से बनकर तयार हो ज टिशू पेपर रख लें, ताकि जितना भी एक्स्ट्रा ओइल है, वो टिशू पेपर या फिर किचिन टॉवल एब्जॉब कर लें, इसी प्रोसेस से बाकी बची हुई गुजिया भी फ्राई कर लें, थोड़ी थोड़ी देर के बाद आप हरे गुजिया को पलटते रहें, और गैस का फ्लेम मीडियम रखें, जैसे ही इनका कलर गोल्डन ब्राउन हो जाता है, इने तेल से निकाल दें, गुजिया बनाते समय आप दो चीजों का खास जान रखें, पहली आपको गुजिया को ओवर स्टफ नहीं करना है, और दूसरी आपको इनके एंड्स को बहुत अच्छे से सिक्योर करना है, इससे गुजिया नहीं फटती है, बिल्कुल फॉफेक्ट बनती है, आप ये बहुत ही डिलीशिस गुजिया की रेसिपी अपने घर में जरूर ट्राइ करीं, आपको बहुत पसंद आएगी, कैसी लगी रेसिपी मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं